आजकल का युवाओं में अक्सर गर्ल्फ्रेंड बनाने की होड लगी रहती है चाहे आप पार्क में बैठे हो या सड़कों पर घूम रहे हो कपल्स को देखकर जितने भी सिंगल्स हैं उनको हमेशा लगता है कि कास उनकी भी कोई गर्ल्फ्रेंड होती है जिसे वो अपने दिल के बात कर सकते थे लेकिन कि आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसी भी जगा है जहां जितने भी सिंगल्स हैं उनको गर्फ्रेंड के लिए ज्यादा मत्थपची नहीं करनी पड़ती है क्योंकि उन्हें सिर्फ 10 रुपए में एक खुबसूरत लड़की गर्फ्रेंड के तोर पर मिल जाती है तो आईए दोस्तों इस वीडियो में हम इसी पर बात करते हैं और आपको बताते हैं कि ये कहां हो रहा है दरसल चीन के गवांडो में एक स्टोर है जहां घुबसूरत और जवान लड़कियां एक लाइन में खड़ी रहती हैं यहां कोई भी लड़के आकर अपनी पसंद की लड़की को किराये पर गर्फ्रेंड बना कर ले जा सकता है और इसके लिए उन्हें पर 20 मिनट के हिसाब से 10 रुपए पे करना होता है अपनी पसंद की लड़की को अपने साथ ले जाने के लिए लड़कों को सबसे पहले लड़की के मोबाइल फोन पर एक QR कोड को स्कैन करना होता है और उसके बाद पैसा पे करना होता है QR code scan होने के बाद ही आप उस लड़की को अपने साथ घुमाने के लिए ले जा सकते हैं हाला कि इसके लिए सर्थ ये रखा गया है कि आप अपनी पसंद की लड़की को उसी mall और store के आसपास घुमा सकते हैं और आप उसे shopping भी करा सकते हैं इसके अलावा आप लड़की को lunch date पर भी ले जा सकते हैं लेकिन सिर्फ 20 मिनट के लिए और अगर आपको लड़की के साथ इससे ज्यादा समय बिताना है तो आपको फिर से payment करना होगा और साथी बता दें कि आप अपनी पसंद की लड़की को बिना उसकी मरची के छू नहीं सकते अगर लड़की की इजाज़त हो तो ही आप उसे छू सकते हैं उसका हाथ पकड़ सकते हैं और कुछ दिनों पहले ये खबर सोसल मीडिया पर खूब वाइरल हुई थी जिसके बाद लोगों के मन में इस जगा को जानने की इच्छा जागी थी और इसलिए मैंने सोचा कि इस पर एक वीडियो बना दू और बहुत सारे लोगों ने कमेंट में भी पूछा था इस जगा के बारे में तो मैंने research किया और मुझे ये जानकारी मिले तो मैंने सुचा कि आप तक ये जानकारी पहुंचा दो और आपको जानकर हैरानी होगी कि यहां सिर्फ girlfriend ही नहीं बलकि लड़कियों के लिए boyfriend भी किराय पे मिलते हैं इसके लिए भी वही सारी सरते लागू है जो लड़कियों पर लागू होती है मतलब आपको वही वहां से लड़का चुनना है जो भी है उसके बाद आपको QR code को स्कैन करना है उसके बाद पे करना है और फिर आप उसी mall के आस पास उस बंदे को सौपिंग करा सकते हैं